सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करती हूँ मेरे सारे फ्रेंड बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक। तो आप सबकी डिमांड पर आज मैं फिर से लेकर के आई हूँ आपके साथ में लकड़ी के टुकड़ों से दो और बहुत ही खूबसूरत से DIY बनाऊंगी आज मैं, वो भी घर के लिए, तो आपके लिए ज़रूर यूज़फुल रहेगा ये वीडियो। और हाँ, पहले ही बोल रही हूँ कि अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दिया कीजिए, अच्छा लगता है। और इस DIY के लिए मेरे पास ये प्लाईबोर्ड का पीस था, तो ये काफ़ी लंबा था। तो अगर आपको ये जितना ज़्यादा लंबा रखना है या जितना ज़्यादा चौड़ा रखना है, ये आपकी अपनी चॉइस है। और मेरे पास सिर्फ इतना ही टुकड़ा था, लंबा और चौड़ा, तो मैंने इतना लिया है। जब इसको देखेंगे लास्ट में तो आप समझ जाएंगे, फिर आप अपने हिसाब से लंबाई चौड़ाई रख सकते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, मेरे को जितना लंबा चाहिए था वो मैंने ले लिया। लगभग पंद्रह इंच लंबा था और ये था लगभग छः सात इंच चौड़ा था। तो मैंने ये ले लिया और इसको कट करके पंद्रह बाय सात के करीबन उसको कट कर लिया। उसके बाद में सात या आठ रहा होगा, मैंने चेक नहीं किया था। उसके बाद में एक ये और डंडी ली थी, ये मोटी सी डंडी जो कि मैंने पिछले वाले DIY वीडियो में आ, बच गई थी, तो वही यूज़ कर रही हूँ। और अगर आपके पास थोड़ा सा मोटा प्लैंक हो तो आप उसको यूज़ करेंगे तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत बनेगा। तो इस तरीके के मैंने चार पीस कट कर लिए हैं, लगभग पाँच पाँच इंच चौड़े, यानी कि एक ये देखिए ये सात बाई दस या बारह का प्लाईबोर्ड रहा होगा, मैंने चेक नहीं किया था, फिर से बता रही हूँ। तो इसको मैंने कट कर लिया है और इसका जो थोड़ा बहुत टूटा वाला पोर्शन था उसको मैं आ, इस तरीके से निकाल दूंगी और इसको स्मूथ कर लूँगी, जिससे कि ये हाथ में इसकी लकड़ी ना लग जाए। और करने के बाद में अभी मैं क्या करूँगी, जैसे ये जो छोटे-छोटे टुकड़े लिए हैं ना मैंने, इनको आप अगर इस DIY को ट्राई करते हैं तो इसको हॉट ग्लू गन की हेल्प से या फिर फेविबॉन्ड की हेल्प से भी स्टिक कर सकते हैं। मैं इसको थोड़ी ज़्यादा मजबूती देने के लिए नेल्स की हेल्प से इसको फिक्स करूँगी। अब इनको फिक्स करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। ये देखिए, एक को मैंने इस साइड में किया है और थोड़ी सी दूरी पर एक दूसरा किया है, फिर उसके बाद में तीसरा कर दिया और चौथा भी कर दिया। तो ये देखिए थोड़ा सा मैंने इस तरीके के पैटर्न में किया है। आप चाहें तो एक ही पैटर्न में कर सकते हैं, दोनों साइड में भी कर सकते हैं, ये अपनी आपकी अपनी चॉइस है। एक बार फिर से कहूँगी कि ये जो वुडन पीस थे ये अगर आप थोड़े से ज़्यादा बड़े लेंगे तो ये DIY थोड़ा और अच्छा बनेगा। मेरे पास ज़्यादा बड़े वुडन पीस नहीं थे, इस वजह से मैं ये वाला जो छोटे-छोटे टुकड़े थे वो मैंने लगाए थे। अब इस तरह के हुक्स जो होते हैं, हैंगिंग हुक्स, आपको किसी भी हार्डवेयर शॉप पर इजीली मिल जाएंगे। तो उसको हमें, क्योंकि प्लाईवुड का टुकड़ा जो था वो पतला है, इसीलिए मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक किया है, काफ़ी मजबूत रहेगा।
और अगर आपके पास ये नहीं मिलता है तो आप कोई भी रिंग, की रिंग जो होता है उसको भी फिक्स कर सकते हैं, वो भी हॉट ग्लू गन की हेल्प से स्टिक हो जाएगा। अब ये देखिए मैंने किया है इसके ऊपर रेड कलर का एक्रेलिक पेंट और पेंट का अगर आप चाहें तो इससे पहले जैसो का यूज़ कर सकते हैं, एक कोट कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो पहले वाइट कलर का एक्रेलिक पेंट कर दीजिए एक कोट और उसके बाद में दूसरा कोट रेड कलर का कर सकते हैं, या फिर डबल कोट भी कर सकते हैं रेड कलर का ही। ये तीनों ही कंडीशन में अच्छा दिखेगा। तो मैंने जस्ट डायरेक्ट डबल कोट कर दिया इसके ऊपर रेड कलर का और उसके बाद में एक कोट मैं कर रही हूँ, थोड़ा सा येलो कलर लिया है और उसको मैं रैंडमली स्प्रेड कर रही हूँ, जिससे कि इसमें डुअल टोन आए और जो कलर है वो उभर करके आएगा और सुंदर भी लगेगा। टमाटो रेड बन जाएगा तो मुझे ये वाला रेड चाहिए था जो कि काफ़ी अच्छा लगेगा इस DIY में। तो देखिए पेंट करने के बाद में ये जब पेंट सूख गया है तब मैंने लिया है इस तरह की दो बेल और गोल्डन कलर की थोड़ी बॉल चेन थी मेरे पास, वो मैंने ली है। इसको क्या कर रही हूँ, हॉट ग्लू गन की हेल्प से इस तरीके से हैंग कर रही हूँ, जैसे कि बेल घंटी जो होती है मंदिर में वो लगी होती है। तो दो स्टिक कर रही हूँ मैं, एक यहाँ पर की है और एक दूसरी इससे छोटे में करूँगी। इसके बाद में मैंने दोनों स्टिक कर दी और इसके ऊपर लगा दिया है मैंने यहाँ पर स्वास्तिक बना दिया है एक्रेलिक पेंट से और बन करके तैयार हो गया मेरा एक बैल्कनी लैम्प का। इसको आप टी लाइट कैंडल होल्डर कह सकते हैं या बैल्कनी में हैंग करने के लिए एक खूबसूरत सा DIY है जिसके ऊपर आप टी लाइट कैंडल जला सकते हैं। मेरे पास टी लाइट कैंडल नहीं थी तो इस वजह से मैंने यहाँ पर जुगाड़ करके थोड़ी बहुत जो भी बची हुई थी वो मैंने लगाई हैं। इसीलिए मैं कह रही थी अब आप देख करके इसको समझ गए होंगे कि अगर यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा लगाएंगे आप, अगर बनाते हैं जो लकड़ी के टुकड़े मैंने लगाए हैं तो वो आप इसके ऊपर थोड़ा सा और ज़्यादा वाली कैंडल भी रख सकते हैं या फिर कोई फ्लावर पॉट वगैरह भी रख सकते हैं या छोटे-छोटे से डेकोर पीस भी रख सकते हैं अगर आपको कैंडल नहीं जलानी है। फ़िलहाल यहाँ पर नीचे के साइड में मैंने लगा दिए हैं फ्लावर्स और ऊपर बेल लग करके बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप चाहें तो इसको मंदिर के पास में भी लगा सकते हैं, अच्छा लगेगा। फेस्टिवल वगैरह पर इसके ऊपर दिए जलाइए या फिर जैसे कैंडल्स वगैरह जलाते हैं तो बहुत ही सुंदर लगेगा ये। तो फ़िलहाल मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, आप बताइएगा आपको कैसा लगा ये DIY। हाँ, अभी भी कैंडल इससे काफ़ी दूर है तो इसमें लकड़ी जलने का ख़तरा नहीं है, लेकिन हाँ अगर थोड़ा सा और चौड़ा लकड़ी का पीस लगाएंगे यानी कि थोड़ा सा चौड़ाई ज़्यादा होगी तो ये और ज़्यादा सेफ़ रहेगा। अगर हम राउंड वाली टी लाइट कैंडल इसमें यूज़ करते हैं तो वो बिल्कुल सेफ़ है, इस तरीके से हम लगा सकते हैं। चाहे तो बैटरी ऑपरेटेड भी लगाएंगे वो भी बहुत सुंदर लगने वाली है। चलिए दूसरा DIY देख लेते हैं कैसे बना रही हूँ मैं और क्या बना रही हूँ मैं।
और दूसरे DIY के लिए मैंने जो बचा हुआ वुडन पीस था वो ले लिया है प्लाईबोर्ड का टुकड़ा और इसके ऊपर भी मैंने हॉट ग्लू गन की हेल्प से एक रिंग स्टिक कर दिया है क्योंकि मेरे पास हुक नहीं था। अब इसके बराबर का मैंने एक लकड़ी का पीस कट कर लिया है जो कि पिछले DIY से बचा था और लकड़ी का पीस मैंने इसी के बराबर का कट किया है और उसको मैं नेल्स की हेल्प से फिक्स कर लूँगी। अगेन यहाँ पर फिर से बता रही हूँ कि अगर आप चाहें तो फेविबॉन्ड की हेल्प से भी स्टिक कर सकते हैं, चाहें तो हॉट ग्लू गन की हेल्प से भी स्टिक कर सकते हैं, वो इक्वली मतलब मजबूत रहता है। तो इस तरीके से तीन चार नेल्स लगाने के बाद में मैंने इसको फिक्स कर दिया और उसके बाद में एक छोटा सा टुकड़ा बचा था तो उसको भी मैं यहाँ पर इस तरीके से फिक्स कर रही हूँ। ये DIY आप प्लाईबोर्ड की जगह अगर चाहें तो कार्डबोर्ड से भी बना सकते हैं, इक्वली सुंदर लगेगा। देखिए दो मैंने पीस इस तरीके के लकड़ी के फिक्स कर दिए और उसके बाद में अब मैं कर रही हूँ इसके ऊपर पेंट। पेंट करने के लिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पर wall paint. Wall paint white colour का पेंट लिया और उसके अंदर मैंने डाला ग्रीन कलर और बन गया एक खूबसूरत सा टर्कॉइज ब्लू कलर। और पूरी इसके ऊपर DIY के ऊपर मैंने इस तरीके से पेंट कर दिया और जब ये पेंट सूख जाएगा तो इसके ऊपर एक कोट और कर दूंगी। तो डबल कोट होने के बाद में ये काफ़ी अच्छा हो जाएगा और इसका कलर काफ़ी अच्छा करके आएगा। लेकिन इसके आगे का काम हम तभी करेंगे जब ये पूरी तरीके से सूख जाएगा। तो ये देखिए डबल कलर होने के बाद में काफ़ी अच्छा सा दिख रहा है और मैं इसके ऊपर यहाँ पर इस तरीके से नेल फिक्स कर रही हूँ। तो मैंने तीन नेल फिक्स की है यहाँ पर और तीनों नेल्स को थोड़ा सा ही ठोकना है, पूरा अंदर तक नहीं लगाना है जिससे कि हम इसके ऊपर कुछ भी हैंग कर सकें। तो आगे का प्रोसेस देख करके आप समझ जाएंगे कि मैं क्या बना रही हूँ। एक्चुअली मैं बना रही हूँ एक ये मल्टीपल यूज़ की चीज़, इसके ऊपर हम की एज अ की होल्डर हम इसको यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए मैं इसके ऊपर कीज़ लिख रही हूँ। आप चाहें तो इसको मास्क होल्डर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। घर के बाहर स्टिक करें, लगा दीजिए इसको DIY को, और जैसे कोई भी बाहर से आता है तो वो मास्क अपने बाहर ही उतार सकता है। और जब वो थोड़ी बहुत देर सैनिटाइज हो जाएंगे, धूप से थोड़ा सा इसके बैक्टीरिया वगैरह ख़त्म हो जाते हैं, फिर हम वॉश कर सकते हैं। तो ये भी एक ऑप्शन है, इस DIY से आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर कीज़ लिख दिया है और अब ये है मेरे पास एक कुछ वुडन फोक्स, उनको मैंने आधा कट कर लिया है और ऊपर वाले टुकड़े के ऊपर मैंने इनको स्टिक कर दिया है। स्टिक करने के बाद में मैंने आर्टिफिशियल फ्लावर्स थे मेरे पास कुछ, वो मैंने यहाँ पर लगा दिए हैं हॉट ग्लू गन की हेल्प से। तो ये देखिए एक छोटा सा वो बन करके तैयार हो गया जैसे फ्लावर बकेट है। और ये आर्टिफिशियल फ्लावर्स है तो कभी मुरझाएंगे भी नहीं और कभी ख़राब भी नहीं होंगे। कितना अच्छा लग रहा है ना छोटा सा। और इसके नीचे के साइड में जो मैंने जगह बनाई है इसके ऊपर स्टिक करूँगी। मेरे पास कुछ मॉन्क्स हैं तो वो मॉन्क्स को स्टिक कर दूँगी। और ये देखिए बन करके तैयार हो गया मेरा DIY।
और ये थोड़ा पानी मैंने डाला था इसके ऊपर, पानी से डालने पे भी ये निकल नहीं रहा है पेंट। ऊपर के साइड में मैंने लगा दी एक गोल्डन सी बटरफ्लाई जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लग रही है। तैयार हो गया मेरे ये DIY. तो ये देखिए कंप्लीट होने के बाद में कुछ इस तरीके से लग रहा है। आप मुझे बताइएगा कमेंट करके कि आज के दोनों DIY में से आपको कौन सा DIY ज़्यादा पसंद आया, आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। वीडियो किसी भी रीज़न पर अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और खुश रहिए। Bye bye.